मेथी खाने के जितने फ़ायदे हैं उतने ही उसके नुकसान भी हो सकते हैं। मेथी का उपयोग करने से पहले उसका सही तरीका ज़रूर जान लें। आपके घर की रसोई में एक डिब्बा ऐसा ज़रूर होगा जिसमें छोटे-छोटे पीले रंग के बीज रखे नज़र आएंगे। यही बीज मेथी दाना कहलाता है। आमतौर पर शुगर पेशेंट इन बीजों का किसी न किसी रूप में सेवन ज़रूर करते हैं। कुछ घरों में सर्दियों में मेथी की सब्जी भी खूब बनाई जाती है। स्वाद में थोड़े कड़वे ये बीज बहुत फ़ायदेमंद होते हैं, लेकिन कुछ लोगों को इसकी वजह से चक्कर भी आ जाते हैं। फ़ायदों के साथ अगर इनके कोई नुकसान हैं तो वो कितने भयंकर हो सकते हैं, आज हम इस विषय पर चर्चा करने वाले हैं। उससे पहले एक हल्की नज़र डालते हैं मेथी से होने वाले फ़ायदों के बारे में। मेथी दाना खाने से शुगर का स्तर काफ़ी हद तक नियंत्रित रहता है। मेथी दाना खाने से पैरों में दर्द की तकलीफ कम हो सकती है, स्किन और बालों से जुड़ी कई शिकायतें दूर हो सकती हैं। जो लोग कोलेस्ट्रॉल ज़्यादा होने की शिकायत से जूझ रहे हैं उनके लिए भी मेथी दाना काफ़ी फ़ायदेमंद हो सकता है। लगातार सिर दर्द से जूझने वाले भी मेथी दाने का सेवन एक अच्छी औषधि के रूप में कर सकते हैं। पीरियड से जुड़ी हुई कई तकलीफों में मेथी दाना बड़ा काम करता है। इसी तरह से बच्चों के कान दर्द में मेथी दाना बहुत फ़ायदेमंद है। लेकिन सभी के लिए मेथी दाना फ़ायदेमंद हो ये ज़रूरी नहीं। कुछ लोगों को मेथी दाने से एलर्जी भी हो सकती है। इसका सेवन शुरू करने से पहले इसकी जांच ज़रूर कर लें कि ये आपके लिए कितना फ़ायदेमंद है। डायबिटीज़ हो, बाल झड़ रहे हों, भूख न लगे या कब्ज़ की शिकायत हो तो ज़्यादातर लोग आपको मेथी दाने का पानी पीने की सलाह देंगे। पेट दर्द की शिकायत होने पर मेरी मम्मी मुझे हर बार यही पानी पीने को दिया करती थी। वे ऐसा सिर्फ मेरे लिए नहीं करती, बल्कि घर में किसी को भी ये शिकायत हो तो वो मेथी के दाने की पानी की सिफारिश करती थी। हालांकि सीमित मात्रा में और विशेषज्ञ की सलाह पर मेथी का पानी काफ़ी फ़ायदा कर सकता है। पर यह भी सच है कि हर चीज़ हर एक को सूट नहीं करती। यही हाल मेथी के पानी का भी है। कुछ लोगों को मेथी का पानी पीने से फ़ायदे की जगह ज़्यादा नुकसान हो सकता है। आज हम इन्हीं चीज़ों पर चर्चा करने वाले हैं। आखिर मेथी का पानी दिया कैसे जाता है? इसके लिए आपको एक गिलास पानी रात को रख देना है, उसके अंदर एक चम्मच मेथी दाना भिगो कर रख देना है। सुबह उठकर वो मेथी दाना आपको चबा कर खाना है और ऊपर से वो मेथी का पानी पी लेना है। बहुत सारे केसेस में हम मेथी दाना चबा कर ना खाएं, लेकिन उसका पानी ज़रूर पिएं, बहुत कारगर साबित हो सकता है।
ये नुकसान कब करता है? इतनी सारी सलाह पाकर कभी कभार ऐसा लगता है कि हर रोज़ मेथी का पानी पिया जाए तो शायद ये समस्याएं हों ही नहीं। लेकिन जब मेरे एक मित्र ने मेथी का पानी हर रोज़ पीना शुरू किया तो उसको इसके बिल्कुल उलट प्रभाव देखने को मिला। मेथी का पानी पीने के बाद उसे घबराहट महसूस होने लगी या फिर वोमिटिंग होने लगी। एक बार तो ऐसा हुआ कि मेथी का पानी लेने के बाद खट्टी डकार और पेट में बार बार गैस बनने की शिकायत शुरू हो गई। ये ज़रूरी नहीं कि हर किसी को मेथी के पानी से फ़ायदा ही हो। किन किन बीमारियों में मेथी दाना लेने में सावधानी रखनी चाहिए? प्रेग्नेंट महिलाओं को मेथी पानी लेने से बचना चाहिए क्योंकि कुछ महिलाओं में ये गर्भपात का कारण बन जाता है। कई बार ऐसा भी देखा गया है कि मेथी से बने भोजन देने पर भी गर्भपात की समस्या पैदा हो सकती है। कुछ लोगों को मेथी पानी लेने से त्वचा संबंधी परेशानी शुरू होने लगती है। उनकी त्वचा पर सूजन या दर्द एलर्जी के रूप में उभरता है। ऐसे लोगों को मेथी के पानी से परहेज करना चाहिए। मेथी पानी लेने से कई लोगों को सांस लेने में दिक्कत महसूस होने लगी। ऐसे लोगों को डॉक्टरों से परामर्श लेने के बाद ही मेथी पानी लेने पर विचार करना चाहिए। कई लोगों को मेथी पानी लेने के बाद खट्टी डकार आना शुरू हो जाती है। ऐसे में शरीर असहज हो जाता है और कुछ लोगों को इसे लेने के बाद दस्त शुरू हो सकते हैं। अगर आपके साथ भी ऐसा कुछ होता है तो आपको मेथी पानी लेने से परहेज कर लेना चाहिए। मेथी पानी लेने के बाद कुछ लोगों को अपच होने की शुरुआत हो जाती है। ऐसे लोगों के आंत में मौजूद बैक्टीरिया गैस बनाना शुरू कर देते हैं, जिसकी वजह से वे असहज महसूस करने लगते हैं। लो बीपी के केस में भी आपको मेथी दाना लेने में सावधानी बरतनी चाहिए। अगर आप लेना ही चाहते हैं तो अपने चिकित्सक या विशेषज्ञ से परामर्श लेकर ही उसको लें। इतने सारे नुकसान होने के बाद ऐसा नहीं कि मेथी दाना आपके काम का नहीं। मेथी दाना बहुत फ़ायदेमंद औषधि है और 100 से अधिक बीमारियों में ये कारगर साबित हो सकती है। लेकिन अगर आपके शरीर की प्रकृति पित्त प्रकृति है तो आप मेथी दाना लेने में सावधानी रखें। आप जब भी मेथी दाना लेने की शुरुआत कर रहे हैं तो एक चीज़ ध्यान रखें, अपने विशेषज्ञ या अपने चिकित्सक से सलाह या परामर्श ज़रूर ले लें, क्योंकि मेथी दाने के नुकसान सुनकर कहीं आपके दिमाग में ये बात न बैठ जाए कि मेथी दाना लेना खतरनाक हो सकता है। मेथी दाना लेना बहुत फ़ायदेमंद है। सौ से अधिक बीमारियों में इसके प्रयोग किए जा चुके हैं और सभी में ये बहुत अच्छा काम करता है, बहुत अच्छा रिजल्ट देता है। लेकिन कुछ केसेस में जिसमें आपके शरीर की प्रकृति ही विपरीत होती है, जिसको मेथी दाना सूट नहीं करता, उनके लिए ये मेथी दाना लेना उचित नहीं। ऐसे केस में आप परामर्श लेने के बाद ही मेथी दाना लेना शुरू करें। आशा करता हूँ मेथी दाने पर दी गई आज की जानकारी आपके काफ़ी काम की रही होगी। वीडियो पसंद आया है तो इसे लाइक करके चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर कर दीजिएगा। मिलते हैं अगले वीडियो में ऐसी ही किसी नई जानकारी के साथ। तब तक के लिए जय हिंद, वंदे मातरम।